GENDER SCHOOL SOCIETY का सेकंड क्वेश्चन है सेक्स एंड सेक्सुअलिटी में डिफरेंस। सेक्स में डिफरेंस हम ऑलरेडी देख चुके थे। जब भी सेक्स की बात आती है तो प्राइमरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स और सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स को याद रखना है। प्राइमरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स ज़्यादा ज़रूरी हैं जिसमें पर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आ जाते हैं, मेल और फीमेल के पीनस, विजाइना और जो हार्मोन रिलीज़ करती हैं ग्लैंड्स, उनकी ओवरी रिलीज़ करती है। यहाँ पर साथ में देख भी लेते हैं जब भी सेक्स की बात आती है तो कंसेप्ट की बात आती है तो ये वर्ड है ना, जब जब फीलिंग, इमोशन, बिहेवियर की बात आएगी तो सेक्सुअलिटी आ जाएगी। यहाँ पर जो टेस्टिस हैं वो स्पर्म रिलीज़ करते हैं और ओवरीज जो है वो एग रिलीज़ करती है। क्रोमोसोम है और ये जो फंक्शनिंग बायोलॉजिकल है इसको सेक्स कंसेप्ट में रखा जाता है। प्राइमरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि ये ऑर्गन रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, जो रिप्रोड्यूस बच्चे को पैदा कर सकते हैं, वो उन ऑर्गन की बात जब उन पर फोकस करते हैं, उनका एनालिसिस करते हैं, उनकी फंक्शनिंग देखते हैं। तो दूसरी बात है कि सेक्सुअलिटी यहाँ पर आएंगे, ये है ना, आ, उसको डिफाइन करना है प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स। सेक्सुअलिटी को जब डिफाइन करना है, अच्छा इंग्लिश में भी दिखाना है साथ साथ में, यहाँ पर जाके हिंदी में भी ये डेफिनेशन आपकी सेक्स की हो चुकी है, पिछले वीडियो में हो गई। ये रहेगा हाँ कामुकता यहाँ पर, आ, तो ये मेरे ख्याल में आ, हाँ <clears throat> तो जब आप फीलिंग की बात करते हो, एक्शन की, बिहेवियर की बात करते हो और मेल बेशक वो फीमेल और मेल के बीच में सेक्सुअल एक्टिविटी हो, हाँ आप वर्ड सेक्सुअल एक्टिविटी को फोकस कर सकते हो जब सेक्सुअल एक्टिविटी की बात आनी है। तो वो बेशक ये नहीं है, लिमिटेड नहीं है कि मेल और फीमेल के बीच है, ये मेल मेल के बीच भी हो सकती है, मेल फीमेल के बीच भी हो सकती है, मेल मल्टीपल के बीच भी हो सकती है, फीमेल मल्टीपल और किसी के साथ भी नहीं है, बहुत कम। ये बहुत सी बातें हैं, ये कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाती हैं सेक्सुअलिटी की जो कंसेप्ट है। सेक्सुअल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने सेक्सुअलिटी को डिस्क्राइब कैसे किया है, आ, आ, ये अबाउट एक्सप्रेशन, एक्सप्रेसिंग हिमसेल्फ और हरसेल्फ एज सेक्सुअल बीइंग। दूसरी है रीच आउट की इज़ अबाउट सेक्सुअल फीलिंग। ये मेरे हिसाब से याद रखने के लिए इंपॉर्टेंट है। सेक्सुअल फीलिंग, अट्रैक्शन, ये वर्ड बहुत ज़्यादा आएगा जब भी अट्रैक्शन की बात करते हैं, नेचुरली उसमें सेक्सुअल या रोमांटिक एस्पेक्ट होता है। वो we feel toward other people, not about who who we have sex with in, <laughs> जिसके साथ है ना। तो इसकी डेफिनेशन जो है एनलार्ज ये दी गई है आ, हिंदी में भी यहाँ आप सॉरी ये दो डेफिनेशन है, ये नोट कर सकते हैं। और इसके बाद ये जो इंग्लिश में वहाँ ट्रांसलेट की गई है Sexuality refer to multifaceted aspect of human experience that encompasses biological, psychological, social dimension. जो सेक्स है ओनली बायोलॉजिकल है, लेकिन सेक्सुअलिटी जो है वो ऑल डायमेंशन है। देखिए वेरी इजी है, जब सेक्स की बात आती है इस इमेज को और जब सेक्सुअलिटी की बात आती है तो इस इमेज को। अब ये कॉम्प्लेक्स कैसे है? क्वेश्चन क्या है, क्या ये हस्बैंड वाइफ हैं, लिव इन में रह रहे हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, क्या ये मॉरल सेक्स कर रहे हैं, एक्टिविटी कर रहे हैं, क्या इनके जो SOCIETY है, पेरेंट्स हैं, उनको पता है, इनके एथिक्स हैं, क्या इन्होंने बेबी प्रोड्यूस करना है या प्लेयर के लिए कर रहे हैं, या ये लीगल कर रहे हैं, इलीगल कर रहे हैं ये activity. That is why this is very जो है कॉम्प्लेक्स। और आस्पेक्ट क्या है, तो बिहेवियर तो हमें दिखाई देता है, लेकिन उसके पीछे कारण कितने हो सकते हैं। साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन हो सकती है, सोशल डायमेंशन हो सकती है, नेचुरली मैरिज हुई है तो सोशल एक्टिविटी होगी, रिप्रोडक्शन होगी, सेक्सुअल ओरिएंटेशन हो, होती है। सेक्सुअल ओरिएंटेशन क्या है कि ये uh, रहा मेल और ये फीमेल, है ना। सेक्सुअल ओरिएंटेशन, क्या मेल जो है फीमेल की तरफ अट्रैक्टेड है या मेल मेल की तरफ अट्रैक्टेड है, या मेल फीमेल और मेल दोनों की तरफ अट्रैक्टेड है। ये सेक्सुअल ओरिएंटेशन है कि आप किसके साथ सेक्सुअल एक्टिविटी करना चाहते हो, रोमांस करना चाहते हो, ये ए, बातें हैं। तो ये अगर दोनों के साथ है तो बाइसेक्सुअल आ गया, है ना। अगर मेल का मेल के साथ है तो ये होमो आ गया, और अगर मेल का फीमेल के साथ है तो हेट्रो सेक्सुअलिटी आ गया, है ना। आ, ये डिफरेंस, और भी डिफरेंस है, आगे चल के बताता हूँ। तो ये अट्रैक्शन हो गया, social dimension related to sexual orientation, okay, attraction, behaviour, identity. आप अपनी पहचान बनाते हो। लड़के नॉर्मली इसकी पहचान बहुत बनाते हैं कि वो जब ग्रुप में बात करते हैं तो वो सेक्सुअलिटी की बात करते हैं, तो वो सेक्सुअल एक्टिविटी की बात करते हैं, उससे वो अपनी पहचान बनाते हैं। अगर वो सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन दे या ले पाते हैं, जो उनका स्कैमा बना हुआ है, तो अपने आप को अच्छी सेक्सुअल पर्सनैलिटी आइडेंटिटी मानते हैं। अगर सेक्सुअल एक्टिविटी पुअर होती है, है ना, मान लीजिए वो फीमेल को सेटिस्फाई नहीं कर पाते या फीमेल मेल को सेटिस्फाई नहीं कर पाती, तो सेक्सुअल आइडेंटिटी बहुत पुअर बन जाती है, सेल्फ एस्टीम डिस्टर्ब होती है, सैडनेस, डिप्रेशन और कई बार अबनॉर्मेलिटी और सुसाइड की तरफ भी जाते हैं। तो ये बड़े कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। It involve, ये ज़रूरी है, ये अपने एग्जाम में लिख सकते हो, इन्वॉल्व इंडिविजुअल्स फीलिंग, आपकी थॉट, क्योंकि जब फीलिंग आती है थॉट भी साथ में आते हैं। <laughs> डिज़ायर कि मैं क्या क्या करना चाहती हूँ। मेल की डिज़ायर सेक्सुअल एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा होती है, वैरायटी होती है, और बिहेवियर आपका है ना, आप उसको परफॉर्म कर पाते हो, नहीं कर पाते। Ultimately satisfaction for self and others है। अच्छा, gender identity, sexual orientation, interaction with others, romantic, emotional, sexual context, ये सारे शब्द बार बार रिपीट होते हैं जब सेक्सुअल सेक्सुअलिटी की बात आती है। Sexuality is influenced by combination of biological factor such as genetic, hormones, psychological factor, है ना। देखो, जो एनिमल की सेक्सुअलिटी है वो मोस्टली सीजन बेस्ड होती है, एक टाइम पीरियड होता है, लेकिन ह्यूमन बीइंग जो है वो मौसम चेंज हुआ जी, बिजली चमक गई जी, ये जुल्फ़ें अच्छी लग गई जी, अच्छा वो कोई अंग दिस गया जी, तो ये सारे इश्यूज भी हैं। और ये किसको जनरेट करती है? सेक्सुअलिटी को। और सेक्सुअलिटी को समाज चाहता है कि ये पर्सनल रहे, पब्लिक ना बने। बहुत सारे हमारा वेस्टर्न समाज इसको ओपन करता है, लेकिन हमारा समाज ये चाहता है, that is why. अच्छा, घटनाएं घटती हैं, इमोरल सेक्स आता है, रेप आ जाता है, तो इनको मैनेज करना सभी चीज़ों को, ये जनरेट कहाँ से सब कुछ होती है, सेक्सुअलिटी। अच्छा, कोई धर्म की आपकी बात आती है तो सबसे पहले क्या, क्या कहते हैं? काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। काम जो सेक्सुअलिटी है सबसे पहले कामुकता आती है। आ, मतलब वो ये ये भी आपने स्टोरी सुनी होगी कि जो बड़े बड़े इवन जो जो लगे हुए थे परमात्मा को प्राप्त करने में लगे हुए थे, और वो सेक्सुअलिटी ने फिसला दिए, ऐसी बड़ी स्टोरीज हैं। सो this is कि आप आपकी डिज़ायर पैदा हो गई है uh, कि सेक्स करना है, इसकी डिज़ायर, सेक्सुअल बिहेवियर की डिज़ायर, उसको अचीव करने की, सेक्स सेटिस्फेक्शन की, ये बातें सेक्सुअलिटी में सारी में आएंगी। नेचुरली है, आगे चल के चलो बाकी बातें करते हैं। हाँ, उसमें social, cultural norms, values, societies, expectation है, ये सारा कुछ पे करता है। नेक्स्ट करते हैं, डिफरेंस हमारा मेन पॉइंट शुरू हो गया है, लेकिन बेस जो है हम डिस्कस करके आ चुके हैं, थोड़ा सा बड़ा इसको कर लेते हैं, है ना। सेक्स की बात हो चुकी है, बायोलॉजिकल है, फिजियोलॉजिकल है कि ऑर्गन है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, प्राइमरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स है, है ना, मेल के, फीमेल के, और वो ग्लैंड जो है हार्मोन क्रिएट करती है, एग है, स्पर्म है, ये बातें आनी है। मल्टीफेसेटेड है, अभी की है, फीलिंग, थॉट, डिज़ायर, बिहेवियर, है ना, ये बातें अभी हो चुकी हैं। सेक्सुअल ओरिएंटेशन की बात हो चुकी है, ये फर्स्ट पॉइंट है क्या, आ, ये हो गया। अच्छा, बायोलॉजिकल बेस, जो सेक्स का बायोलॉजिकल बेस है, जेनेटिक है, ये बात भी हो चुकी है। इसमें कौन कौन से फैक्टर शामिल है, क्रोमोसोम, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ये बात भी रिपीट हो रही है। Influenced by biological plus psychological social factors, है ना, एनकम्पास सेक्सुअल Orientation, attraction and behaviour and identity, ये बात हो जाए। एक्सप्रेस है ना, आ, हम कैसे देख सकते हैं, प्रगटावा कैसे होता है। बाइनरी कंसेप्ट है नॉर्मली मेल और फीमेल। थर्ड जो इंटरसेक्स का है वो उस पर डिफरेंट वीडियो बना दूंगा, क्योंकि जिनमें मेल के बायोलॉजिकल फीचर और फीमेल के बायोलॉजिकल फीचर होते हैं, हाँ है ना, with respect to reproductive organ, वो इंटरसेक्स कहलाता है। तो यहाँ पर जो ये सेक्सुअलिटी है डाइवर्स एंड फ्लूइड है, encompassing spectrum of orientation, attraction and identity. तो फ्लूइड मीन, फ्लूइड का मतलब यहाँ समझ लेना चाहिए। अच्छा, हम यहाँ पर हिंदी में भी साथ में कर लें, ये यहाँ है, हाँ ये वाला हिंदी में भी साथ में कर लें, ये आप नोट कर लीजिए यहाँ पर, और ये कर लीजिए यहाँ पर अभिव्यक्ति, है ना। तो इसमें क्या है आपकी तरल तरंग लिखा है, फ्लूइड, तो ये है चेंजेबिलिटी, चेंज होता रहता है। ये पॉसिबिलिटी है कि आज एक व्यक्ति सेक्सुअल एक फीमेल के साथ है, ये ये ध्यान से देखना, ये सोशल रिलेशन में प्रॉब्लम बनती है। एक मेल है, उसका अपनी गर्लफ्रेंड ही है फीमेल के साथ, है ना, सेक्सुअल फीलिंग है, बिहेवियर है, मे बी सेक्सुअल एक्टिविटी भी की है, लेकिन कल उसका मन किसी और फीमेल के साथ हो, इसके साथ ना हो, फ्लूइड है, चेंज है। आ, कल उसका मन थोड़ा मेल की तरफ भी अट्रैक्ट हो रहा है, ये भी हो सकता है। तो ये चेंजेबिलिटी की, अगर ये चेंज, ये चेंजेस जनरली नहीं आते ओरिएंटेशन के, लेकिन अगर फीमेल है वो इस पर शिफ्ट करना चाहता है, कभी एक फीमेल पे, दूसरी पे, तीसरी, कितने गीत बने हुए हैं ना वो कि यार मेरा तितलियाँ वर्गा, तो वो है फ्लूइड, चेंज होते रहते हैं। वो क्या है कि बायोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन की तरफ जब जाते हैं, प्यार जो है उसके कंसेप्ट को, जो सबसे ऊंचा शब्द है, उसका मुखौटा पहन के हम बायोलॉजिकल चीज़ें करते हैं। तो ये that is why life is very complex बना दी है हमने, झूठ जब साथ उसका लोगे तो बन जाएगी। तो ये हो गया विकास जो है, यहाँ पर इंग्लिश में साथ में करेंगे डेवलपमेंट। सेक्स जो है बाय बर्थ जब जन्म होता है तभी पता चल जाता है और वही सेक्स रहता है। अगर मेल हो तो आप मेल ही रहोगे, फीमेल हो तो फीमेल ही रहोगे जब तक सर्जरी नहीं करवाते। अच्छा, ये जो है सेक्सुअलिटी इवॉल्व होती है, चेंज ओवर टाइम होती है। एक्सपीरियंस, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको अंडरलाइन करिए, आपके एक्सपीरियंस के साथ इन्फ्लुएंस होती है। कोई व्यक्ति कहता है कि नहीं मैं सेक्सुअल रिलेशन या ये वाले बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड या किसी के साथ रोमांटिक नहीं होऊंगा, लेकिन जब वो कई बार टच करता है, हार्मोन रिलीज़ होते हैं, डोपामाइन रिलीज़ होता है, तो वो उसकी फीलिंग थिंकिंग सब कुछ बदल जाता है। तो कई बार प्यार ऐसा मिलता है या प्यारा ऐसा मिलता है, वो चेंज कर देता है। ये डिपेंड करता है कैसे एक्सपीरियंस है, है ना।
कई बार शुरू में कोई सेक्सुअल होता ही नहीं है, लेकिन बाद में सेक्सुअलिटी के अत पे जाता है। कई ऐसे भी है कि सेक्सुअलिटी पहले बहुत होती है, लेकिन बाद में धीरे धीरे जो कल्चर है, स्पिरिचुअलिटी है, रिलीजन है और एक्सपीरियंस है, उसके साथ वो कहता है कि नहीं मैं एनर्जी को ऊपर की तरफ लेके जाऊंगा। ये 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 है ना, चेंज होती रहती है। तो सेल्फ डिस्कवरी है, हर हर किसी का एक्सपीरियंस डिफरेंट है और हर किसी किसी की सेक्सुअलिटी की फीलिंग जो है है ना। एक केस था मेरे पास में कनाडा में, तो वो पेड गर्ल के पास जाता था, मतलब पैसे दे के, जो जिस जिसे हम पता नहीं कॉल गर्ल वगैरह बोलते हैं। तो वो वो काउंसलिंग में मैंने उनसे क्वेश्चन पूछे तो क्या क्या आप आपकी एक्टिविटी क्या होती थी। काउंसलिंग में सब तरह के क्वेश्चन पूछने पड़ते हैं, क्योंकि वो आ, उनका जो था ट्रीटमेंट चल रहा था और काउंसलिंग मैं कर रहा था। ते, तो उसने कहा कि मैं फ़ीमेल के पास जाके सिर्फ बैठना चाहता हूँ और वो बस मेरे को टच करी रखे और इससे ज़्यादा मैं चाहता नहीं था। थोड़ा थोड़ा हाथ फेरते रहे वो, है ना। तो ये लेने के लिए वो कितने डॉलर पाउंड जो भी थे वो इस पर खर्च करता था। तो सेक्सुअल इंटरकोर्स पर वो जाना ही नहीं चाहता था। तो सेक्सुअलिटी की इंडिविजुअलिटी पर ये कंसेप्ट हाईली बेस्ड है, सोशल कंस्ट्रक्शन है, ये जो है बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्शन है, है ना। तो मेल और फीमेल है, ये shaped by culture, society, individual belief, attitude, values. देखिए कल्चर, अब वेस्टर्न कल्चर इसको कैसे शेप करेगा, वहाँ ओपन सेक्स होता है, लिव इन, लेस्बियन, ये, ये मैरिजेस ये कॉमन है, है ना, बहुत कॉमन है। यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया लेकिन अभी नहीं है। कोई और जो क्लोज एंडेड society है वहाँ पर तो मेरे ख्याल में फीमेल को अभी भी रिप्रेस्ड लाइफ जी रहे हैं। तो ये उसके द्वारा सेक्सुअलिटी को शेप किया जाता है, आपके मन में रखा जाता है ये रॉन्ग है, रॉन्ग है, रॉन्ग है, ये सही है, सही है, ये सही है, वो वो रख जो रखा है उसके मुताबिक आपका जो व्यक्त करते हैं। जो जो जितने केस मैं करता हूँ उसमें नॉर्मली फीमेल जब मेल जब फीमेल को एक्सप्लॉइट सेक्सुअली करता है तो वो लॉजिक देता है कि सभी करते हैं, ऐसा होता है, ये करना हो, मतलब बड़े लॉजिक वो देते हैं, वो लॉजिक देते हैं उनको इन्फ्लुएंस करने के लिए। ये आपका बिलीफ, एटीट्यूड और आपकी वैल्यूज़ हैं, है ना। तो वैल्यूज़ अगर घटिया हैं आपकी तो आप घटिया काम ही करोगे, इमोरल ही करोगे। अगर वैल्यूज़ ऊपर वाली हैं तो नेचुरली है कि ये नहीं है कि सेक्सुअलिटी को कोई कह सक कह, कहे कि मैं बिल्कुल नहीं है मेरे में, ये बिल्कुल ज़ीरो है। मेडिटेशन के ज़रिए अब बहुत ज़्यादा कर चुके हैं, अचीव किया जा सकता है, लेकिन जन्म के बाद, प्यूबर्टी पीरियड के बाद इसमें से सभी को गुजर के जाना पड़ता है। और हाँ, मैनेजमेंट इसकी is very very difficult. तो ये शेप करते हैं, ये सारे मिल के शेप करते हैं, इसको चेंज करते हैं। ओरिएंटेशन है, आ, जो सेक्स का संबंध ओरिएंटेशन के साथ नहीं है, तो जो है सेक्सुअलिटी का ओरिएंटेशन के साथ ही संबंध है। ये पांच शब्द आप समझ लीजिए कि क्या है। यहाँ पर ये हो गया, मैंने पहले भी समझाया था, ये हो गया आपका मेल का, ये ये समझाता हूँ यहाँ पर, ये ऐसे है ना, ये मेल है और ये है फीमेल, ओके। जब यहाँ लिखता मेल का फीमेल के साथ है तो ये हो गया हेट्रो, हेट्रो। जब मेल का मेल के साथ है ये हो गया गे या होमो, ओके। फीमेल का फीमेल के साथ है वो लेस्बियन, ये आपको पता है। आ, और अगर हो गया इनका दोनों के साथ वो हो गया बाइसेक्सुअल, ओके। आ, अगर मेल का किस किसी भी के साथ <laughs> किसी भी पर्सन का, वो फीमेल है, मेल है, थर्ड जेंडर है, क्वीर है, किसी के साथ भी सेक्सुअल एक्टिविटी करने का जी चाहता है, है ना, तो it means वो जेंडर से प्रभावित नहीं हो रहा, वो पर्सनैलिटी से, इमोशन से, उसके एक्शन से प्रभावित हो रहा है, तो उसको कहते हैं पैन, पी ए एन। यहाँ पर आएगा वर्ड, ये रहा अंडरस्टैंडिंग, ये पैन सेक्सुअल, है ना। बाइसेक्सुअल भी, होमो भी हो गया, हेट्रो भी हो गया, और ए सेक्सुअल जिसका मन सेक्सुअलिटी के लिए बहुत या लगभग ना करे, है ना, कारण कोई भी हो सकता है, उसको ए सेक्सुअल ओरिएंटेशन कहते हैं। ये नॉर्मली पांच सेक्सुअल ओरिएंटेशंस हैं। आइडेंटिटी, है ना, ये बायोलॉजिकल होगी कि मैं मेल हूँ और फीमेल हूँ, है ना, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन अगर ऑर्गन पर बेस्ड है। ये include gender identity, sexual orientation है, पर्सनल अंडरस्टैंडिंग ऑफ सेल्फ, ये सेल्फ कंसेप्ट है, मैं अपने आप को क्या समझती हूँ। हो सकता है मैं, मैं मेल हूँ लेकिन मैं अपने को काफ़ी हद तक फीमेल समझती हूँ, मेरा कपड़े फीमेल की तरह पहनने को, काम फीमेल के करने को, फीमेल जैसी बातें करने को, है ना, शॉपिंग बहुत करने को ऐसे जी चाहेगा, तो ये पॉसिबिलिटी है इसमें जो जेंडर के करैक्टरिस्टिक्स ही हो सकते हैं। वेरिएशन ये फिक्स है, जो आप मेल हो मेल हो, फीमेल हो फीमेल हो, लेकिन ये जो है <laughs> चेंज होने की संभावना, ओरिएंटेशन भी चेंज, जो पीछे बात करके आए हैं, अट्रैक्शन चेंज, पहले अट्रैक्शन थी अब नहीं है। आ, अभी एक केस है, चलो ये पूरा केस डालूंगा उस पर, मतलब प्यार का केस है, काउंसलिंग का आया, लेकिन उसको क्या कहोगे आप, है ना, अभी अभी कल ही काउंसलिंग उनकी की है। तो ये है लीगल रिकग्निशन, तो वो सर्टिफिकेट में आप बॉय हो गर्ल हो, तो इसकी लीगल रिकग्निशन जेंडर की नहीं होती, लेकिन ये जो इसकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन की, सेक्सुअलिटी की बढ़ रही है। फॉर एग्जांपल जो होमो है, लेस्बियन है, जो बाइसेक्सुअल है तो उनको इंक्लूड अपनी SOCIETY में करने के लिए जो कोर्ट है या कई कंट्रीज़ हैं उनको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, अभी कौन कईयों ने नहीं किया। That is why this is in process कि ये अभी तक ये हम वहाँ तक पहुँचे नहीं हैं कि उनको रिकॉग्नाइज कर लिया गया है। मेडिकल इम्प्लीकेशन है, बॉय गर्ल की रिप्रोडक्टिव हेल्थ पर है। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट मेंटल हेल्थ है, है ना, क्योंकि सेक्सुअलिटी की डिज़ायर है लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाई, जहाँ मोरालिटी आ गई, जहाँ रिलीजन आ गया, जहाँ आपका ही इंटरसेक्स की जो इंटरसेक्स कंसेप्ट अलग से है उसकी प्रॉब्लम आ गई, पार्टनर के सेटिस्फेक्शन और डिससेटिस्फेक्शन की बात आ गई, तो मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम आएँगी आएँगी और बड़े कॉजेज़ ये बनते हैं डिप्रेशन के, सुसाइड के। कल्चर एंड सोशल व्यूज़ ये रिपीट हो चुका है। इंटरसेक्शनैलिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तो सिर्फ मेल और फीमेल होगा, लेकिन सेक्सुअलिटी में आपका GENDER भी, आपकी आइडेंटिटी क्या है, रेस क्या है, एथनिसिटी क्या है, क्लास क्या है, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, आपकी आइडेंटिटी के सारे इंटरेक्ट करते, सारे मिलके डिसाइड करते हैं कि आपकी जो सेक्सुअलिटी है, कामुकता है, ओरिएंटेशन है, वो कैसे प्रभावित होनी है। इसके बाद जो है इसकी डायमेंशन की बात की है, डिफरेंस सेक्स की डायमेंशन नॉर्मली ये फिजिकल बायोलॉजिकल ही है, लेकिन यहाँ पर सेक्सुअलिटी की जो डायमेंशन है उनको एक्सप्लेन किया है। वो मेजर जो फैक्टर हैं, अलग से इसका वीडियो डाल दूंगा, मेजर फैक्टर है जेनेटिक है, अच्छा हार्मोनल है। अगर हार्मोन ज़्यादा रिलीज़ होते हैं, फॉर एग्जांपल टेस्टोस्टेरोन जो अगर ज़्यादा प्रोड्यूस होता है तो मेल की सेक्सुअलिटी फीलिंग ज़्यादा होती है, जो रेप की घटनाएं हैं तभी घटती हैं। ऐसे ही फीमेल में अगर ज़्यादा ये हार्मोन रिलीज़ होता है तो नेचुरली है सेक्सुअलिटी की डिज़ायर बढ़ जाएगी, अगर ये कम है हार्मोन तो वो कम हो जाएगी। अच्छा, न्यूरोलॉजिकल ब्रेन के कई पार्ट ऐसे हैं, वो अलग से वीडियो में बताऊंगा, जो हार्मोन रिलीज़ करते हैं और इस फीलिंग को, सेक्सुअलिटी की फीलिंग को कम या ज़्यादा करते हैं। अच्छा, ब्रेन का स्ट्रक्चर भी है वो जो आपको अट्रैक्शन, किसी की तरफ आप कैसे अट्रैक्ट हो गए। कई लड़कियां साफ कहती हैं कि यार वो हमने उसके साथ फ्लर्ट किया, जहाँ एक वक्त के लिए वो बहुत ज़्यादा सेक्सुअल लगा, जहाँ तो लड़कों को तो पता नहीं कितनियाँ लगती हुई, लेकिन लड़कियों का मैं डाटा दे रहा हूँ आपको। तो जब वो ये कहते हैं it means को न्यूरोलॉजिकल फैक्टर ब्रेन में कुछ हुआ कि अट्रैक्शन हो गई, स्टिमुलस से रिस्पॉन्स आ गया। तो अगर उनको आ सकता है तो घटना क्यों नहीं घट सकती, ये वो डिस्कशन का पार्ट है। रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी है, ये बातें हो चुकी हैं।
सेक्स का आ, कोई भी संबंध नहीं है साइकोलॉजिकल से, है ना। हाँ, बेस बनते हैं, वो जो हार्मोन है वो बेस बनते हैं इमोशन के, ये बात पक्की है। लेकिन सेक्सुअलिटी प्रोफाउंड जो है इमोशनल रिएक्शन आपके और बिहेवियर और एक्सपीरियंस ऑफ जॉय को, एक्साइटमेंट को, लव अफेक्शन, ऐसे इस इन इन चीज़ों को, इन इमोशंस को ये प्रभावित करती है। यार हिंदी में रह गया, मैं आगे चल के वैसे करवाता हूँ। ओरिएंटेशन की बात हो चुकी है, बिहेवियर की आ, कि ये सेक्स बिहेवियर नहीं है, ये ऑर्गन है और ये कॉज ऑफ सेक्सुअलिटी बन सकता है। जैसे हार्मोन ज़्यादा रिलीज़ हुए तो ये इस तरफ है कि इसका संबंध बिहेवियर से है। जैसे सबसे पहले मैंने इमेज दिखाई थी, हम बिहेवियर से ही जज करते हैं कि ये पर्सन सेक्सुअल हो रहा है, इसकी टच जो है बैड टच है। अब ये मत समझना कि सेक्सुअलिटी बैड ही होती है, जो बच्चा पैदा होना है सेक्सुअलिटी की फीलिंग आएगी उसके बाद ही पैदा होना है। That is why moral और इमोरल सेक्स दो अलग अलग कंसेप्ट्स हैं। सोशल हो चुका है, रिलेशनशिप की बात हो सकती है, इसमें रिलेशनशिप की कोई बात नहीं है। यहाँ रिलेशनशिप की बात है, इंटीमेसी की बात है, हस्बैंड वाइफ की बात है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के रिलेशन की बात है। फिलोसॉफिकल कंसेप्ट, फिलोसॉफिकल तो मेल और फीमेल बस दो वैसे ही कंसिडर किए जाते हैं जैसे बायोलॉजिकल एस्पेक्ट है जो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन फिलोसफी क्वेश्चन रख रही है वेदर के सेक्सुअलिटी क्यों होनी चाहिए, प्लेयर के लिए होनी चाहिए या बच्चा पैदा करने के लिए होनी चाहिए, तो दोनों के लिए होनी चाहिए। और कितनी, क्योंकि ये फिलोसॉफिकल क्वेश्चन है, मॉरल क्वेश्चन है, किसके साथ होनी चाहिए, कब सेक्सुअलिटी होनी चाहिए, कितनी बार होनी चाहिए, किस इंटेंसिटी में होनी चाहिए, किस पर्पज़ के लिए होनी चाहिए, ये फिलोसॉफिकल क्वेश्चन है। तो ये सेक्सुअलिटी में स्पिरिचुअल है, बायोलॉजिकली जो मेल और फीमेल है वो उस उसका स्पिरिचुअलिटी के साथ कोई सीधा लेना देना नहीं है, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी का सोल के साथ लेना देना है। इस बुक बुक में मैंने शुरू में यही लिखा था कि सोल is sexless, लेकिन सेक्सुअलिटी को कंसिडर स्पिरिचुअलिटी कैसे करती है। कई बार तो जैसे ओशो ने लिखा था संभोग से समाधि, तो वो सेक्सुअलिटी से स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ने के लिए कहते हैं। दूसरी बात है, कई धर्मों में सेक्सुअलिटी को एक ऑब्स्टेकल समझा जाता है, जैसे काम क्रोध लोभ मोह अहंकार के आप जब काम में हो तब राम में नहीं हो सकते, ऐसी बातें होती है। तो these are aspect of sex and sexuality. So sexuality जब भी आता है वो आपकी इंटेंस फीलिंग है, बिहेवियर है, अट्रैक्शन है, इंटीमेसी है और रिलेशनशिप वाला बिहेवियर है। अच्छा, एक बात मिस हो गई, ये साथ में जो हिंदी वाले थे वो पॉइंट मिस हुए, ये आप देख सकते हो यहाँ पर। एक्सप्लेन में ऐसे मैंने हिंदी में ही किया है तो मैं शिफ्ट करना भूल गया। ये हिंदी वाले अपने पॉइंट नोट कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, लास्ट तक हैं।
वही पॉइंट है, कोई भी पॉइंट अप डाउन नहीं है, आप रोक के इसको पढ़ सकते हो। ये रहा, और लास्ट में हमने पहुंचना है कहाँ तक, ये जो आयाम है ना, आ, जो रिपीट भी होते हैं आध्यात्मिक तक, यहाँ तक। That is all, thank you.